दोस्तों नमस्कार। जैसा कि आप सभी जानते हैं, sawan का पावन महीना शुरू हो गया है और इस पावन महीने में सारी सृष्टि शिवमय हो जाती है। तो दोस्तों, हम भी इस पावन महीने में भगवान shiv और उनके भक्तों से जुड़ी कुछ अद्भुत कथाएं लेकर आपके सामने प्रस्तुत हैं, जिसे सुनकर आपके मन में अत्यंत आनंद एवं भक्तिभाव का रस छलक उठेगा। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कथा। तमिलनाडु में एक सुंदर घटना घटी। एक बंधुआ मजदूर था जो समाज में अछूत का जीवन जी रहा था। उसका कोई नाम नहीं था। जो समाज किसी को दास बनाना चाहता है वह सबसे पहले आपका नाम छीन लेता है, क्योंकि नाम से एक शक्तिशाली पहचान जुड़ी होती है। इस आदमी का कोई नाम नहीं था और आमतौर पर उसे बस हलवाहे के नाम से जाना जाता था। बचपन से ही shiv का विचार उसे कौतूहल में डालता था। एक बंधुआ मजदूर के रूप में उसे खुद का विचार बनाने की इजाजत नहीं थी, मगर shiv का विचार उसे जोश से भर देता था। जहां वह रहता था वहां से सिर्फ 25 किलोमीटर की दूरी पर तिरुंगपुर का प्रसिद्ध shiv मंदिर था। वह हमेशा से इस मंदिर में जाना चाहता था क्योंकि उसे लगता था कि shiv उसे बुला रहे हैं, मगर उसके जीवन पर उसका अधिकार नहीं था, इसलिए वह मंदिर नहीं जा पा रहा था। उसने कई बार जमींदार को अपनी बात समझाने की कोशिश की, मैं सिर्फ एक दिन के लिए मंदिर जाकर वापस आ जाऊंगा। जमींदार हमेशा कहता, आज निराई करनी है, कल खाद डालनी है, परसों तुम्हें जमीन जोतनी है। नहीं, तुम एक भी दिन बर्बाद नहीं कर सकते। तुम्हें क्या लगता है, तुम वैसे भी किसी काम के नहीं हो, तुम पूरा एक दिन बर्बाद करना चाहते हो। लेकिन उसके भीतर यह कौतूहल गहरा होने लगा। वह तिरुंगपुर मंदिर जाकर दर्शन करने के लिए बहुत ललायित हो गया था। फिर एक दिन वह जमींदार के सामने एक अलग तरह के गौरव के साथ जाकर खड़ा हो गया, जिस तरह का गौरव एक बंधुआ मजदूर में देखने को नहीं मिलती और न ही उसके पास होने की कल्पना की जा सकती है। जमींदार फिर शुरू हो गया, मूर्ख कहीं के, पिछली बार तुम्हारी माँ बीमार थी, उससे पहले बहन की शादी थी, अब तुम मंदिर जाना चाहते हो, यह नहीं हो सकता। वह बोला, मैं आज ही सारा काम कर दूंगा, कल सिर्फ एक दिन के लिए मैं जाऊंगा और फिर वापस आ जाऊंगा। उस समय जमींदार को न जाने क्या हुआ, उसने उसे जाने की अनुमति दे दी। फिर अचानक उसे एहसास हुआ कि उसने यह क्या कह दिया। वह आगे बोला, जाने से पहले तुम्हें पूरे 40 एकड़ जमीन को जोतना होगा। अभी शाम है, सुबह से पहले तुम पूरी जुताई करके मंदिर जा सकते हो। हलवाहा इतना मूर्ख नहीं था कि इसकी कोशिश करता। वह चुपचाप सोने चला गया। उसका पूरा शरीर फड़क रहा था। वह जानता था कि इस बार उसे मंदिर जाना ही है, चाहे इसका नतीजा कुछ भी हो। सुबह जब वह उठा तो गांव में हंगामा मचा हुआ था, यह देखकर कि सारी 40 एकड़ जमीन जोती हुई थी। जमींदार का मुंह खुला का खुला रह गया। जमींदार के बीवी बच्चे आकर हलवाहे के पैरों में गिर पड़े। वह हमेशा सोचता था कि shiv के सामने प्रार्थना करके वह प्रकृति के नियमों को तोड़ सकता है, बदल सकता है, मगर मनुष्य के नियम इतने क्रूर हैं कि आप उसे कभी बदल नहीं सकते। मगर यहाँ मनुष्य और देवता, प्रकृति, सभी के नियम टूट गए थे। लोगों ने आकर उसके हाथों में भोजन का थैला रख दिया। किसी ने उसे छड़ी पकड़ा दी और कहा, यह मंदिर जा रहा है, इसे ईश्वर ने खुद चुना है। shiv ने इसके लिए खुद आकर 40 एकड़ जमीन जोत दी। वह दिल में परम आनंद लेकर मंदिर गया, मगर एक अछूत का जीवन जीने के कारण वह नहीं भूला था कि पुजारी उसे मंदिर की देहरी पार करने नहीं देंगे। वह मंदिर के बाहर ही खड़ा रहा। निश्चित रूप से shiv अपने भक्त के लिए सब बदल देते हैं, मगर पुजारी फिर भी नहीं झुकते। वह सिर्फ एक बार shiv के दर्शन करना चाहता था, लेकिन उसके रास्ते में विशालकाय नंदी की प्रतिमा थी, जिसके कारण वह shiv के दर्शन नहीं कर पा रहा था। तब उसके रास्ते में खड़ी नंदी की विशाल मूर्ति एक ओर खिसक गई। आज भी तिरुंगपुर में नंदी की मूर्ति एक ओर को है। बाद में लोग इस शख्स को nandnar बुलाने लगे और वह एक मशहूर संत बन गया। आप उसे भक्त नहीं कह सकते। उसका पूरा जीवन बस कौतूहल में बीता और उसने उस कौतूहल को कभी जाने नहीं दिया। अधिकांश तार्किक दिमागों के साथ यह समस्या होती है। अगर कोई चीज़ आपको कौतूहल में डालती है तो आप एक मूर्खतापूर्ण उत्तर देकर उसे वहीं ख़त्म कर डालते हैं। अधिकांश दिमाग कौतूहल के साथ जीने में असमर्थ होते हैं। वे सीधे निष्कर्ष निकाल लेते हैं। हर बार जब आपके मन में कौतूहल आता है तो आप अपने मूर्खतापूर्ण विचारों से उसका जवाब निकालने की कोशिश करते हैं। यह जीवन को धोखा देने का एक तरीका है। निष्कर्ष निकालते हुए आप अपने लिए ही दरवाजे बंद कर लेते हैं। बहुत सारी चीज़ों का जवाब नहीं है। आज भी बड़े वैज्ञानिक कहते हैं कि हम ब्रह्मांड की प्रकृति को नहीं जानते और इसे जान भी नहीं पाएंगे। इसलिए इस बात को स्वीकार कीजिए कि आपके पास ऐसे सवालों का जवाब देने के लिए बुद्धि नहीं है जिनके जवाब आज तक नहीं मिले। इस पर कायम रहिए। ऐसा इंसान ईमानदार होता है जो जानता है कि उसके पास उत्तर नहीं है। जो एक मूर्खतापूर्ण तार्किक जवाब खोज लेता है वह एक मूर्ख इंसान है। तो दोस्तों, आज की कहानी कैसी लगी कमेंट्स में लिखना ना भूलें और जाते जाते कमेंट्स में ओम नमः धन्यवाद।